नमस्कार, तो स्टार्ट करते हैं हमारी नई फिल्म के रिव्यू के साथ और इसका नाम है Aashram. Aashram एक ऐसी web series है जिसमें एक बाबा का लाइफस्टाइल दिखाया गया है, उसकी क्राइम स्टोरी दिखाई गई है, थ्रिल है, रहस्य है और अजब अजब चीज़ों का तड़का है, गाली गलोच है, सेक्स है, लव है, पॉलिटिक्स है। इसमें सबसे मुख्य किरदार में आपको मिलेंगे bobby deol जो बने हैं बाबा और उनका नाम है बाबा निराला। और बाबा भी वही वाले जो असल ज़िंदगी में बाबा नहीं राजा जैसा जीवन व्यतीत करते हैं। मतलब ऐसा कि बाबा ने अपनी एक अलग ही दुनिया बसा रखी है, अलग ही तरह का षड्यंत्र राज चल रहा है और बड़े स्पेशल टाइप के भक्त भी हैं वो, जो जैसे हम कभी-कभी टीवी भी देखते हैं देखते हैं ना, बाबा जी बाबा जी मैं बहुत परेशान हूँ, बाबा जी कृपा करें बाबा जी <laughs> उस टाइप के भक्त हैं। और भक्त जितने बाबा जी पर भरोसा करते हैं उतना ही बाबा जी भक्तों को चूना लगाते हैं। मतलब आप समझ रहे हैं बाबा जी किस तरह के बाबा हैं और किस लेवल तक के बाबा हैं। और दूसरी तरफ बाबा चालाक बहुत है, हर इलीगल काम को लीगल तरीके से कैसे करना है, छुपा कर कैसे करना है, इस काम में बाबा नंबर वन एक्सपर्ट है। बोले तो बाबा के कनेक्शन बहुत दूर तक हैं, माने पॉलिटिक्स में, पुलिस में, मीडिया में और हर जगह बाबा के कनेक्शंस हैं। और ये जो सारी स्टोरी है, ये बाबा जी कैसे अपने सारे धंधे, इतने बड़े अंपायर को, क्राइम अंपायर को मैनेज करते हैं, असल में ये सारी सारी स्टोरी जो है वो इसी के आसपास घूमती रहती है। इस पिक्चर में आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, लव मिलेगा, गालियाँ मिलेंगी, इसके साथ साथ एक Politician मिलेगा, वो एक बार बाबा के ऊपर भड़क जाता है, उसके बाद बाबा उसके साथ क्या करता है और वो बाबा के साथ क्या करता है, इसके ऊपर ये सारी स्टोरी बेस्ड है। लीड रोल में मिलेंगे आपको bobby deol. bobby deol का काम काफ़ी अच्छा है। पहली बार bobby deol ने इतने शानदार, मतलब अपने करियर के सबसे शानदार कैरेक्टर में bobby deol नजर आ रहे हैं। मतलब उसके साथ मैच कर रहा है उनका कैरेक्टर, उनका जो एटीट्यूड है, उनका जो स्टाइल है। और वैसे बॉबी के करियर में देखें तो web series से वापस उभर रहे हैं, मतलब जैसा जैसा काम मिल रहा है अच्छा कर भी रहे हैं और अच्छा मिल भी रहा है। सबके बुरे दिन चल रहे हैं, साला कोरोना में इनके अच्छे चल रहे हैं। <laughs> बाकी की कास्ट की अगर बात करें तो सारी कास्ट अच्छी है। चंदन रॉय हैं, अनुप्रिया गोयनका हैं, तुषार पांडे हैं, उसके साथ साथ दर्शन कुमार हैं। दर्शन कुमार, उन्होंने तो एक पुलिस वाले का रोल किया, इतना शानदार रोल किया, मजा आ गया बाबू। इसके साथ साथ त्रिधा त्रिधा चौधरी और विक्रम कोचर भी हैं। और एक खास कैरेक्टर है अध्ययन सुमन, बड़ा नॉटी <laughs> कैरेक्टर है। अध्ययन सुमन है जी, शेखर सुमन के बेटे हैं। शेखर सुमन थे ना वो कॉमेडी सर्कस में आते थे, सिक्स पैक वाले शेखर सुमन, उनके बेटे हैं।
जी ऑन अ सीरियस नोट सभी ने बहुत अच्छा काम किया है, सभी अपने कैरेक्टर में बिल्कुल फिट बैठते हैं। बाबा के दूसरे पाले में एक पावरफुल Politician है, Politician को बाबा के कारनामों पर गुस्सा आता है और फिर वो लेते हैं एक्शन, और फिर बाबा उसे कैसे हैंडल करते हैं। बाबा अपने क्राइम वर्ल्ड को चलाते रहते हैं, भक्तों के साथ मिलते जुलते रहते हैं, बड़े शांत मूड में हैं और पीछे एक भयंकर काला पहाड़ खड़ा कर रखा है क्राइम का। मतलब इतना सारा। और जो bobby deol का कैरेक्टर है उसमें खासियत यही है कि वो एक शांत कैरेक्टर और एक बुरे कामों से भरा हुआ कैरेक्टर है, दोनों चीज़ें एक साथ। मतलब देखेंगे आप तो ऐसा लगेगा साला ये है भी कि नहीं है विलन <laughs> के कहीं और है कोई। और इसके साथ साथ बाबा के अद्भुत काम करने का तरीका, भक्तों को लपेट के रखने का तरीका, आंखों ही आंखों में प्यार से फंसा लेने का तरीका और दुश्मनों से मुस्कुराते मुस्कुराते दुश्मनों को निपटा देने का तरीका, ये सब चीज़ें और अपने क्राइम वर्ल्ड को मैनेज करने का तरीका, इन सब पर कहानी घूमती रहती है। कभी-कभी आपको बीच में कुछ जगह पे ऐसा लगेगा कि जैसे कहानी थोड़ी ज़्यादा लंबी हो गई है, काम चल सकता था, लेकिन ऑल ओवर ये जो web series है Aashram, ये बिल्कुल देखने लायक है, इंटरेस्टिंग है, थ्रिल है, रहस्य है, अजीब सा एक मज़ा है जिसे आप छोड़ नहीं पाएंगे, जो आपको पकड़ लेगा, आपको लगेगा कि नहीं मुझे एंड तक देखना है, चाहे मुझे कभी-कभी बोर भी करेगी लेकिन लगेगा कि नहीं मुझे एंड तक देखना है कि क्या होता है आगे। एक खास बात है, अभी ये सीज़न वन है, सीज़न टू की कहानी आगे चलेगी, तो मतलब आपको लॉलीपॉप दे दिया गया है कि सीज़न टू भी देखना ही पड़ेगा। तो चलिए अब बनाते हैं इसका रिपोर्ट कार्ड। तो शुरू करते हैं। कहानी, कहानी को हम देते हैं दस में से आठ नंबर। कहानी अच्छी है, यूनिक है, नहीं अच्छी है। उसके बाद कास्ट, कास्ट में से, कास्ट में हम देते हैं दस में से आठ नंबर फिर से, क्योंकि हर एक एक्टर ने अपने कैरेक्टर में घुसकर उस पर अच्छी तरह से काम किया है। वो उस कैरेक्टर के साथ जो उनका एटीट्यूड है वो मैच कर रहा है हर एक एक्टर का। तो जो कास्ट है वो बहुत ही प्रॉपर है, देखने से ऐसा लगता है। जो भी थोड़ी सी कमी है उसके हिसाब से हमने कमी काट भी ली है ना, फिर दस में से आठ दिए हैं। उसके बाद अगली चीज़ है acting, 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 seriously acting. Bobby Deol ने अपने करियर का, मुझे लगता है कि काफ़ी लोग ये कह भी रहे हैं, मैं, मेरे से बहुत सारे सीनियर लोग हैं उनका भी मैंने ओपिनियन देखा सुना, और जो लोगों ने देखा उनका भी मैंने ओपिनियन लिया, वो कहते हैं कि bobby deol ने अब तक जितनी एक्टिंग की उसमें से सबसे बेस्ट एक्टिंग ये थी, और ये वैसे भी बेस्ट थी। मतलब इन्होंने इतने प्यारे तरीके से अपने कैरेक्टर को निभाया है कि आप उसके साथ जुड़ जाते हैं। उसकी आंखों में देखेंगे तो उसकी आंखों में वो प्यार, मुस्कुराहट, खुशी दिखेगी, लेकिन जब उसका कारनामे देखेंगे तो फिर आपको उसके अंदर वो एक बैड गाय भी दिखेगा। और बाकी के जो भी जो कैरेक्टर्स हैं उन्होंने भी अपनी एक्टिंग पे ध्यान दिया गया, पूरा ध्यान दिया है, और सारे कैरेक्टर्स ऐसे लिए गए हैं, कास्टिंग ही ऐसी ली गई है जो कैरेक्टर के साथ बहुत ही अच्छी तरह से फिट बैठती है, थोड़ा सा उन्नीस इक्कीस भी नहीं है। उसके बाद अगली चीज़ है plot and screen play. Plot and screen play को फिर हम दस में साढ़े आठ नंबर देंगे। क्यों देंगे? क्योंकि प्लॉट एंड स्क्रीन प्ले में बहुत ही छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान रखा गया है। आश्रम कैसा होता है, बाबा के आसपास का माहौल कैसा होता है, लोग रिएक्ट कैसे करते हैं, लोग बाबा की तरफ आकर्षित कैसे होते हैं, बाबा आकर्षित करता कैसे है, मतलब हर एक छोटी छोटी चीज़ बहुत ही अच्छी तरह से डिफाइन किया गया है, सफाई से, बहुत अच्छी तरीके से। तो उसके लिए हम 10 में से साढ़े आठ नंबर देंगे। तो ये हो गया जी आपकी web series का रिपोर्ट कार्ड। तो आज के लिए बस इतना ही। हम ऐसे ही वापस आते रहेंगे और नई नई फिल्म्स और web series का रिपोर्ट कार्ड लेकर। अगर आपका कोई सुझाव यानी सजेशन हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, और वीडियो पसंद आई तो लाइक करना ना भूलें। और ये फ्री है भैया, हम पैसे वैसे नहीं लेते हैं इसके। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज लाइक कर लें, और इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर करें ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग रिव्यूज़ आप कहीं मिस ना कर दें। अपना और अपनों का ख्याल रखें। Good day.